बच्चों, प्यारे मित्रों, आज हम लोग पढ़ेंगे अगला अध्याय है जो हमारा विषय है निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण। तो आज मित्रों हम इस चैप्टर का अध्ययन करेंगे, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। मित्रों लाइक और सब्सक्राइब कर दिया कीजिए। चलिए इसमें सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम परिचय एवं अवधारणा। चलिए सबसे पहले सामान्य बातों में हम ये बता देते हैं कि निशस्त्रीकरण क्या है। जैसा इसका शब्द का नाम है निशस्त्रीकरण, अर्थात निशस्त्र कर देना, अर्थात निशस्त्र का मतलब संपूर्ण दुनिया को निशस्त्र कर देना। जो शाब्दिक अर्थ है वो तो सिर्फ यही है कि संपूर्ण दुनिया को निशस्त्र कर देना, अर्थात हथियारों से विहीन कर देना, ठीक है। अब हथियारों से विहीन कर देना वो तो शाब्दिक अर्थ हो गया, लेकिन जो कि शाब्दिक अर्थ का पालन करना संभव नहीं है वर्तमान समय में, क्योंकि प्रत्येक राष्ट्र को अपनी सुरक्षा संबंधित हो चाहे किसी अन्य कार्य संबंधित हो, किछ कुछ ना कुछ हथियारों की जरूरत जरूर पड़ती है। इसलिए संपूर्ण दुनिया को निशस्त्र करना ये संभव है ही नहीं, ठीक है। दूसरा है शस्त्र नियंत्रण। शस्त्र का नियंत्रण का मतलब शस्त्रों का जीव, शस्त्रों की जो होड़ मची हुई है, जो प्रतिस्पर्धा चल रही है, उसको रोक देना शस्त्र नियंत्रण है। तो ठीक है, तो जहां तक दोनों की बात है तो शस्त्रीकरण निशस्त्रीकरण का मतलब है कि जो वर्तमान समय में जो हथियार मौजूद हैं उनको समाप्त कर देना निशस्त्रीकरण, और जो हथियार भविष्य में बनने वाले हैं उनको वहीं पर रोक देना शस्त्र नियंत्रण है, ठीक है। उम्मीद करता हूं शाब्दिक अर्थ आपके समझ में आ गया होगा, अर्थात जो हथियार निर्मित हो चुके हैं उनको खत्म कर देना निशस्त्रीकरण, और जो हथियारों की होड़ मची हुई है, आज ये बना लिए कल ये बना लिए, रिसर्च चल रहा है आगे, अरे अच्छे अच्छे भयानक हथियारों का निर्माण जो चल रहा है, यानी भविष्य में होने वाले हथियारों को रोक देना ही शस्त्र नियंत्रण है, ठीक है। चलिए अब देखिए, क्योंकि क्या संभव है क्या नहीं संभव है, तो यहां पर निशस्त्रीकरण में भाई ये जबकि संभव है ही नहीं पूर्ण निशस्त्रीकरण, तो ये मान लिया जाता है कि चलिए कम कम कर दीजिए, कटौती कर दीजिए, कुछ ना कुछ कम तो कीजिए, वो भी निशस्त्रीकरण में ही जोड़ दिया गया है, ठीक है। चलिए परिचय एवं अवधारणा, ठीक है, खास करके बहुत बढ़िया पूछा जाता है आप लोगों से प्रश्न आप लोगों के विषय में। हथियारों की मात्रा को घटाकर उसे न्यूनतम स्थान तक ले जाना और धीरे धीरे समाप्त कर देना, क्या है ये? निशस्त्रीकरण, ठीक है। अब आप देख सकते हैं वर्तमान समय में विश्व में अणुबम, न्यूट्रॉन बम, हाइड्रोजन बमों के साथ साथ रासायनिक एवं जैविक हथियार प्रमुख रूप से भारी मात्रा में विद्यमान है। विश्व में इतना हथियार मौजूद है कि ऐसी ही धरती का कई बार विनाश किया जा सकता है।
विकास कार्यों से अधिक जो है खर्च राष्ट्र हथियारों पर खर्च कर रहे हैं, या यूं कह सकते हैं कि संपूर्ण विश्व के जो प्रमुख देश हैं विकास कार्यों से ज्यादा अधिक हथियारों पर खर्च कर रहे हैं। ठीक है, शस्त्रीकरण से मानव जीवन असुरक्षित बना हुआ है, अर्थात नए नए हथियार और ये भयानक परमाणु बम जैसे भयानक हथियारों की धरती पर बहुतायत मात्रा में इकट्ठा होना क्या है भाई, कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो विस्फोट तो होगा ही। धरती पर कहीं भी विस्फोट होगा, चाहे कोई प्रयोग करे या ना प्रयोग करे, जहां भी विस्फोट होगा मानव का ही विनाश होगा। ठीक है, चलिए, मानव जीवन की सुरक्षा एवं विकास को ध्यान में रखते हुए निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण की आवश्यकता को महसूस किया गया। अब देखिए, शस्त्र नियंत्रण की आवश्यकता को महसूस क्यों किया गया? जैसे कि हमारे प्रमुख विद्वान एक वैज्ञानिक हुए हैं आइंस्टीन, वही ई बराबर एम सी स्क्वायर वाले, आप लोगों ने हाई स्कूल में पढ़ा होगा। इन्होंने कहा है कि अगर भाई इस समय दो विश्व युद्ध हो चुके हैं और दूसरे विश्व युद्ध के बाद धरती पर भारी मात्रा में परमाणु जैसे भयानक हथियार मौजूद हैं, परमाणु बम जैसे, तो उसी संदर्भ में आइंस्टीन ने कहा है कि यदि तीसरा विश्व युद्ध परमाणु हथियारों से लड़ा गया तो मानव सभ्यता जड़ मूल से नष्ट हो जाएगी और उसके बाद का कोई भी युद्ध पत्थरों एवं लाठियों से लड़ा जाएगा। ऐसा इन्होंने क्यों कहा? इनका जो कहने का तात्पर्य था वो सिर्फ यही था कि अगर अब जो है तीसरा विश्व युद्ध परमाणु हथियारों से लड़ा गया तो संपूर्ण धरती जो है समाप्त हो जाएगी, संपूर्ण धरती में जो जीव मात्र हैं सब समाप्त हो जाएंगे। अर्थात जैसे महाप्रलय होता है, जो हिंदू धर्म के अनुसार होता है ना कि जब कलयुग ज़्यादा हो जाता है तो महाप्रलय होता है, महाप्रलय में सभी जीव जंतु मर जाते हैं, उसके बाद फिर से जो फिर से जो है ईश्वर नई सृष्टि की रचना कराते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर चूंकि वैज्ञानिक हैं ये, इनका विचार यही था। अब वैज्ञानिक हम मानता है कि हम लोग पहले बंदर थे, उसके बाद आदिमानव थे, फिर धीरे धीरे कच्चा मांस, फिर पक्का मांस, फिर आगे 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 हम लोग विकसित होते चले आए। तो वैज्ञानिक तो यही मानते हैं। अधर्म ये मानता है कि वो मनु और शतरूपा की संतानें होती हैं हर हर प्रलय के बाद। ठीक है, तो चलिए, तो आइंस्टीन का मतलब यही था कि आगामी कोई भी युद्ध यानी फिर से सृष्टि रचना होगी और उसके बाद फिर से मनुष्य जो है बंदरों के रूप में जब ईश्वर भेजेंगे तो वही फिर से कच्चा मांस खाएंगे, पत्थरों के हथियारों का प्रयोग करेंगे धीरे धीरे। अर्थात ये जो सभ्यता आज की विकसित सभ्यता है, ये इस परमाणु हथियारों से द्वारा प्रयोग किए गए तृतीय विश्व युद्ध में सभी नष्ट हो जाएंगे। ठीक है, और उसी संदर्भ में लॉर्ड ग्रे ने कहा है कि यदि सभ्यता हथियारों का या अस्त्र शस्त्रों का नाश नहीं करती तो शस्त्रास्त्र सभ्यता को ही नष्ट कर देंगे। बात तो सही इन्होंने कहा है, या तो हम शस्त्रों को नष्ट करें या तो शस्त्र हमको नष्ट कर दें। भाई बात तो है, शस्त्र को हम नष्ट नहीं करेंगे तो कभी ना कभी शस्त्र हमको भी नष्ट कर देंगे, हमारे समाज में, हमारी, हमारे साथ में ही हमारी पूरी सभ्यता नष्ट हो जाएगी। टॉयनबी ने कहा है कि अणयुग में अगर हमने युद्ध को समाप्त नहीं किया तो युद्ध हमें ही समाप्त कर देगा। ठीक है मित्रों, तो यही सारी आवश्यकताएं, यही सारी सोच एक प्रकार से मानव जीवन को सुरक्षित बनाने के लिए और धरती पर मौजूद भारी मात्रा में विनाशक हथियारों को देखते हुए निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण की अवधारणा को महफूज किया गया, जरूरत को महफूज किया गया। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि निशस्त्रीकरण का मतलब सिर्फ यही है कि अगर पूरा हथियार नष्ट नहीं हो सकता तो हथियारों को कम कर दीजिए, वो भी निशस्त्रीकरण की ही श्रेणी में आएगा। यहाँ पर जो हथियारों को कम करने की बात हुई निशस्त्रीकरण में, खास करके परमाणु हथियारों की बात हुई है। ठीक है, पहले कुछ पारंपरिक घटाइए फिर परमाणु हथियारों को कीजिए। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि अगर दूसरे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अगर कोई युद्ध नहीं हुआ तो यहाँ पर परमाणु हथियारों ने युद्ध का रोकने की भी भूमिका अदा की है। कैसे अदा की है? जैसे हम भयादोहन में पढ़ चुके हैं कि परस्पर विनाश का भय दोनों महाशक्तियों के बीच में इस कदर हावी हो गई कि दोनों महाशक्तियां एक दूसरे से सामने कभी परमाणु बम लेकर लड़ने नहीं आई। तनाव व्याप्त रहा, एक दूसरे से घृणा व्याप्त रही, विरोध की भावना व्याप्त रही, विचारधारा विरोधी रहे, लेकिन कभी एक दूसरे से लड़ने के लिए परमाणु हथियारों को लेकर नहीं आए। इसके बीच में क्या उत्तरदायी था? परमाणु हथियारों की विनाशक क्षमता और उससे प्राप्त या उससे जो है उत्पन्न दोनों महाशक्तियों में भयादोहन की स्थिति। ठीक है, अब आप देख सकते हैं वर्तमान समय में यूक्रेन से युद्ध तो चल रहा है, लेकिन अमेरिका की हिम्मत नहीं पड़ रही है कि वो डायरेक्ट युद्ध भूमि में कूद सके, क्योंकि उसको मालूम है अगर लड़ाई में उसने भाग लिया तो लड़ाई फिर ये साधारण लड़ाई नहीं रह जाएगी, सीधे परमाणु युद्ध में तब्दील हो जाएगा। परमाणु युद्ध में तब्दील होने का मतलब क्या हो सकता है आप लोग कल्पना कर सकते हैं। जैसे दो विश्व की शक्तियां अगर टकराएंगी तो छोटे छोटे राष्ट्र स्वयं ही तबाह हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे इसमें निशस्त्रीकरण का अर्थ एवं परिभाषा। चलिए मित्रों, अब आप देख सकते हैं निशस्त्रीकरण है क्या चीज, इसका क्या अर्थ है। असामान्य रूप में जब पूर्णतया निशस्त्रीकरण नहीं हो सकता तो इसको किस तरह परिभाषित किया है विभिन्न विद्वानों ने।
ठीक है, देखिए निशस्त्रीकरण का शाब्दिक अर्थ है शारीरिक हिंसा के प्रयोग के समस्त भौतिक तथा मानवीय साधनों का उन्मूलन, अर्थात सभी प्रकार के हथियारों को नष्ट करना और जो कि संभव ही नहीं है। अतः सामान्य अर्थ में कह सकते हैं कि आयुधों की या हथियारों की सीमा निश्चित करना या नियंत्रित करना, उन्हें घटाने या समाप्त कर देना ही निशस्त्रीकरण है। अब देखिए विभिन्न विद्वानों ने इसे निम्न प्रकार से परिभाषित किया है। पहला नंबर है बेंजले डब्ल्यू पोरवार। इन्होंने कहा है कि निशस्त्रीकरण का अर्थ सेनाओं या शस्त्रों को घटा देना या समाप्त कर देना है। प्रोफेसर मार्गेंथाउ ने कहा है कि निशस्त्रीकरण से आशय शस्त्रों की दौड़ समाप्त करने अथवा शस्त्रों को कम या समाप्त कर देने से है। ठीक है, उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि निशस्त्रीकरण का संबंध शस्त्रों को समाप्त कर कम कर देने से है, जिससे युद्धों को समाप्त कर उनकी भयंकरता को समाप्त किया जा सके। ये बात सत्य है। हालांकि मार्गेंथाउ ने यहाँ पर जो कुछ भी कहा है, शस्त्रों की दौड़ को समाप्त करना, जबकि वास्तव में शस्त्रों की दौड़ जो है उसको समाप्त करना या शस्त्रों के होड़ को समाप्त करना, यह शस्त्र नियंत्रण के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो मित्रों एक चीज आप समझ लीजिए कि निशस्त्रीकरण जो है, जो धरती पर वर्तमान समय में मौजूद हैं, उन संपूर्ण हथियारों को समाप्त कर देना ही निशस्त्रीकरण है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे अगले क्लास में, चूंकि बहुत लंबा हो जाएगा और आप उबने लगेंगे, इसलिए अगले ये क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे शस्त्र नियंत्रण क्या है, उसका अर्थ एवं परिभाषा, ये चीजें हम पढ़ेंगे। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा मित्रों। बाकी आप लोग पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। मित्रों चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए, ठीक है। फिलहाल मर्जी आपकी ही है।